नमस्कार, मेरा नाम Gyaneshwar है और आप देख रहे हैं live cities. देखिए, बेगुसराय शूटआउट की Final Report लेकर हम आपके सामने हाजिर हैं। आपको पता है पिछले साठ घंटों से बिहार में कितना बड़ा तूफान मचा रहा। चार ऐसे अपराधी जिन्होंने तांडव मचा दिया बेगुसराय में। चालीस किलोमीटर तक फायरिंग की, ग्यारह लोगों को गोली मारी, एक तो मौत को भी सिधार किया। बिल्कुल निर्दोष व्यक्ति, कोई भी दोषी नहीं है, कोई भी टारगेटेड नहीं था जिन्हें गोलियां मारी गई। तो देखिए, अच्छी बात यह है कि बेगुसराय पुलिस ने राज्य पुलिस के सहयोग से, मतलब आप ये कह सकते हैं टीम वर्क है, सभी जो इस कांड में शामिल थे, शूटआउट में शामिल थे, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। तो देखिए, हमने सबसे पहले live cities में कल रात को ही साढ़े दस बजे उन अपराधियों के नाम बता दिए थे जो बेगुसराय शूटआउट के कसूरवार थे और जिन्हें गिरफ्तार किया गया था और रात को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही थी। वीडियो बहुत वायरल हुआ क्योंकि ब्रेकिंग खबर थी, अपराधियों के नाम का खुलासा सबसे पहले live cities कर रहा था। लेकिन हमने देखा कि हमारे कमेंट बॉक्स में, चाहे वीडियो यूट्यूब पर रहा या Facebook पर, लोगों ने हमसे पूछा कि मैं अपराधियों का नाम तो बता दे रहा हूं, लेकिन हम टाइटल क्यों नहीं बता रहे हैं, हम जाति क्यों नहीं बता रहे हैं। देखिए, जब यह घटना घटी थी तब भी हमने कहा था, पहले दिन ही कहा था, जब लोग कह रहे थे कि यह किसी सिरफिरे का काम है, यह किसी साइको अपराधी का काम है, मतलब साइको किलर का काम है, तो हमने कहा था कि देखिए, मेरे पैंतीस वर्षों का तजुर्बा कहता है कि यह साइको किलर नहीं है, क्योंकि चालीस किलोमीटर के सफर में जिस तरीके से गोलियां बरसाई गई हैं, वह नशेबाज, मतलब नशे में डूबा हुआ नहीं हो सकता है, साइको नहीं हो सकता है, क्योंकि यदि नशे में डूबा होता तो वह लगातार गोलियां चलाते हुए चला जाता। लेकिन इस वारदात में क्या हुआ था, जहां उसकी मर्जी हुई, जहां उसने सन्नाटा देखा, वहीं उसने गोली चलाई, किसे गोली मार रहा है इसकी परवाह भी नहीं करी। तो देखिए, हमने दहशत की बात और साजिश की बात पहले दिन की थी, जिसकी पुष्टि आज बेगुसराय के एस पी योगेंद्र कुमार ने कर दी। जहां तक बात जाति की है, देखिए, हमने तब भी कहा था, आज भी हम कह रहे हैं कि अपराधी की कोई जाति नहीं होती है। अपराधी की यदि जाति देखेंगे तो अपराध को आप खत्म नहीं कर सकते हैं। अब बेगुसराय शूटआउट में जो लोग हिंदू मुस्लिम की बात कर रहे हैं कि हिंदू को फंसाया जा रहा है और किसी को बचाया जा रहा है, देखिए, मैं इस विवाद में नहीं फंसना चाहता हूं।
पुलिस ने साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन का हवाला दिया है और जब इस बुरे दौर में इतना बड़ा कांड हो जाए, घटित हो जाए, तो आपको पुलिस के इन्वेस्टिगेशन पर सिवाय इसके कि आपके पास कोई पुख्ता सबूत हो, चुनौती नहीं देनी चाहिए। सवाल उठ सकते हैं अनुसंधान पर। यदि आप कह रहे हैं कि ये अपराधी शामिल नहीं है क्योंकि ये हिंदू थे, तो आपको यह भी बताना चाहिए कि कौन शामिल थे, क्योंकि यदि किसी के शामिल नहीं होने की बात कर रहे हैं तो किसी के शामिल होने की जानकारी भी आपको मिल सकती है। तो चलिए, हमने आपको यह कहा कि कल से हमसे सवाल पूछा जा रहा था कि टाइटल क्या है, तो देखिए जाति तो अब भी आपको हम नहीं बताएंगे, लेकिन हम पूरा नाम बता देते हैं जो आपको जानना था, जो चार अपराधी गिरफ्तार किए गए हैं। देखिए, पहला नाम सत्यजीत उर्फ चुनचुन कुमार, इनके पिताजी का नाम है परमानंद सिंह, बीहट के रहने वाले हैं। हमने बीहट कनेक्शन की बात कही थी। बीहट में भी खैम करणपुर टोला है और ये बरौनी एफ सी आई थाना के इलाके में है बेगुसराय का। तो चुनचुन कुमार उर्फ सत्यजीत। दूसरा जो है सुमित कुमार, पिता का नाम भोला चौधरी, साकिन हाजीपुर पिपरा वार्ड नंबर चार, थाना बरौनी, जिला बेगुसराय। अब देखिए तीसरा जो केशव कुमार उर्फ नगबा है, नागा है, जिसको लेकर सबसे ज्यादा चर्चा है। ये राम विनय सिंह का पुत्र है, बीहट का रहने वाला है, खैम करणपुर का, बरौनी एफ सी आई थाना के इलाके में। जो चौथा है युवराज सिंह उर्फ सोनू, देखिए राजीव सिंह उर्फ मुंथन सिंह का बेटा है, ये जैमरा का रहने वाला है और रिफाइनरी ओ पी के इलाके में इसका घर है। तो नाम तो हमने आपको बता दिया, बाकी जाति क्या है यह आप जो समझना चाहते हैं आप समझ सकते हैं। इस विवाद में न हम फंसे हैं न हम फंसेंगे। फिर से कह रहे हैं कि अपराध की जात नहीं होती है, अपराधी की जाति नहीं होती है। अपराधी का नाश करने के लिए आपको अपराधी के खिलाफ बिना कुछ सोचे समझे टूटना पड़ता है। खैर चलिए देखिए, जब हम Final Report की बात कर रहे हैं, देखिए यह वो Final Report है जो किसी कांड के संदर्भ में अब तक हुई जांच के बारे में आपको हम बता रहे हैं। हम किसी अपराधी के बारे में Final Report नहीं जारी कर रहे हैं, क्योंकि पुलिस की भाषा में Final Report वो होती है जो किसी कांड के अन्वेषण के मतलब अनुसंधान के उपरांत यदि कोई निर्दोष दिखता है तो उसके बारे में कोर्ट को सूचना दी जाती है। यहां तो हम चर्चा कर रहे हैं कि अब तक क्या क्या हुआ। देखिए बेगुसराय के एस पी ने क्या कहा कि इस गोली कांड का इरादा जो था वह दहशत फैलाना था। मान लिए हम भी दहशत फैलाना था, लेकिन अब साजिश को बेपर्द करने की जरूरत है। कुछ सवाल अब भी बचते हैं जिन सवालों से जूझना होगा बेगुसराय पुलिस को यदि कांड में अनुसंधान को पूर्णता की ओर ले जाना। तो देखिए कौन कौन से सवाल हैं।
देखिए, जब बात सामने आई, घटना की जानकारी मिली, सी सी टी वी फुटेज खंगाले गए, बाईस सी सी टी वी फुटेज खंगाले गए थे, तो जानकारी मिली कि दो मोटरसाइकिल पर सवार चार अपराधी। देखिए, अब जब चारों अपराधी गिरफ्तार हो गए हैं तो मोटरसाइकिल की जब्ती हुई है एक, तो सवाल यह पैदा होता है कि दूसरी मोटरसाइकिल अब तक कहां है, तो इसे तलाशा जाना चाहिए। अब देखिए, साजिश को यदि आपको बेपर्द करना है तो आपको यह देखना होगा चालीस किलोमीटर तक फायरिंग हुई है, ये सारे अपराधी फायरिंग शुरू करने के पहले तैयारी के लिए या तैयारी के साथ कहां असेंबल हुए थे, किनके ठिकाने पर असेंबल हुए थे, आखिर वो जगह क्यों चुनी गई थी जहां से फायरिंग की शुरुआत हुई। तो इस सवाल का जवाब तलाशा जाना चाहिए, बहुत कुछ मिलेगा। ठीक इसी प्रकार से यह भी मालूम होना चाहिए कि रास्ते को तय कैसे किया गया, रास्ते का चयन कैसे हुआ, क्या इसके लिए पहले से रैकी की गई थी, क्या इसके लिए पहले से यह देखा गया था कि इन रास्तों पर पुलिस की पहरेदारी नहीं रहती है या पुलिस की मौजूदगी भी रहती है तो वह सोई हुई अवस्था में रहती है, इस रास्ते पे गोलीबारी करना आसान होगा। क्योंकि देखिए, हम बार बार कह रहे हैं कि ये जो अपराधी हैं इनका मकसद किसी खास को मारना नहीं था, इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ दहशत फैलाना था, जैसा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी पहले दिन कहा था। तो पहली बात, ये असेंबल कहां हुए, किन लोगों के साथ बैठे थे, और दूसरी बात, ये डिस्पर्स कहां हुए। जब इन्होंने गोलीबारी बंद कर दी तो ये कहां जाकर बंद हो गए, मतलब इन्होंने कहां जाकर पनाह ली। देखिए, पनाह लेने का ठिकाना भी जब इस तरीके से आप किसी आपराधिक वारदात की प्लानिंग करते हैं तो सब कुछ तय होता है। तो पुलिस की टीम को जब इतनी बड़ी इन्वेस्टिगेशन टीम बनी, बेगुसराय के डी आई जी, बेगुसराय के S P, C I D, special task force, economic offence unit, सब कुछ लगाया गया, तो इस सवाल का जवाब तलाशा जाना चाहिए कि ये अपराधी आखिर जाकर छुपे कहां, मतलब रुके कहां, और उन्हें छुपाने और रुकाने वाले कौन थे। ठीक इसके साथ यह भी जानना जरूरी है कि जो इनके पास से मोबाइल की जब्ती हुई है उसके सी डी आर को खंगाला जाना आवश्यक है और यह पता किया जाना आवश्यक है कि साजिश के दो दिनों पहले से, मतलब वारदात के दो दिनों पहले से ये किन किन लोगों के संपर्क में थे और वारदात के दौरान और वारदात की समाप्ति के बाद ये किसके किसके संपर्क में रहे। देखिए, अब एक और बात महत्वपूर्ण है।
कि ग्यारह लोगों को गोली मारी गई, तो कम से कम ग्यारह गोलियां तो चली, दो देसी पिस्तौल मिले हैं। लेकिन जब पहले दिन पुलिस का बयान आया था तो यह बात सामने आई थी कि कुछ गोलियां तो देसी कट्टे की है, लेकिन कुछ गोलियां रेगुलर पिस्टल की भी है। तो फिर ये जो विरोधाभास है, इस विरोधाभास को भी खत्म किया जाना चाहिए। देखिए, देसी कट्टे से ग्यारह गोलियां फायर करना, ग्यारह गोलियों से अधिक की बात हो रहा है। देखिए, बीजेपी के नेताओं ने तो कहा कि पचास गोलियां फायर की गई, सौ तक बात पहुंच गई। तो देसी कट्टे से पचास और सौ गोलियां फायर नहीं की जा सकती है। इस बात को भी स्पष्ट करना चाहिए कि गोली चलाने वाला व्यक्ति, जो चार अपराधी हैं, दो मोटरसाइकिल सवार हैं, दो मोटरसाइकिलों पर सवार हैं, उनमें दो अपराधी गोली चला रहे थे या एक चला रहा था। तो इस बात को जानने की जरूरत है। और फिर ये कि इतनी गोलियां इन्हें मिली कहां से। देखिए, जब आप क्राइम को डिटेक्ट करते हैं और आगे का क्राइम रोकना चाहते हैं तो यह भी एक महत्वपूर्ण काम होता है कि अपराधियों को जो लोग हथियार और गोलियों का सप्लाई देते हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। वैसे बेगुसराय में ए के सैंतालीस बहुत है, यहां तो देसी कट्टे और पिस्टल की बात हो रही है, लेकिन फिर भी अपराधियों की निशानदेही पर उधर काम होना चाहिए। देखिए, अब एक और बात, जब दहशत की बात हुई, साजिश की बात हुई, तो इस मामले में एक और क्या विवाद हो गया। विवाद यह हुआ कि जो नागा गिरफ्तार किया गया, जिसका नाम, जो असली नाम है केशव कुमार उर्फ नगबा, राम विनय सिंह का बेटा, इसके बारे में परिवार वाले कहने लगे कि वारदात के समय वह घर पर था या लाइन होटल पर था। कुछ सी सी टी वी फुटेज भी दिखाए गए। लेकिन आज बेगुसराय के एस पी योगेंद्र कुमार जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि देखिए, इसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो घटना के समय जो अपराधी फायर कर रहे थे, जो लगातार चल रहे थे गोलियां चलाते हुए, उनके साथ संपर्क में बने हुए थे। तो यह एक महत्वपूर्ण कड़ी है और यह स्पष्ट किया जाना आवश्यक है कि नागा की भूमिका किस रूप में थी। तो यदि कोई व्यक्ति, यदि कोई अपराधी वह गोलियां फायर करते हुए जा रहा है और इसकी रिपोर्ट किसी को दे रहा है तो यह भी महत्वपूर्ण बात है। और वैसे भी देखिए, ये जो नागा है और जो ये चुनचुन कुमार उर्फ सत्यजीत है, इनके खिलाफ हिस्ट्री शीट पहले से है, सुमित के खिलाफ भी है और युवराज के खिलाफ अब तक पुलिस को कोई हिस्ट्री शीट नहीं मिली है। अब देखिए, जो नागा गिरफ्तार हुआ उसमें भी कई तरीके की कहानियां हैं। पुलिस ने सबसे पहले युवराज को गिरफ्तार किया, युवराज की गिरफ्तारी से चुनचुन का पता चला और उसके बाद कड़ियां जुड़ती चली गई। देखिए, पुलिस पर जितना दबाव था, पुलिस ने तमाम तरीके के हथकंडे अख्तियार किए, करने ही होते हैं जब अपराधी को पकड़ना होता है। आज मैं नागा की मां और बहन की बाइक सुन रहा था, जिसमें यह बात सामने आई कि पहले पुलिस ने नागा के भाई को हिरासत में लिया, देखिए, मैं इससे आश्चर्यचकित नहीं हुआ, पुलिस दबाव बनाने के लिए ऐसा करती है और इसका परिणाम यह निकला कि पुलिस को नागा का सुराग मिल गया। नागा का सुराग क्या मिला? नागा के बारे में सुराग यह मिला कि वो बरौनी स्टेशन से मौर्या एक्सप्रेस पकड़ा है और हटिया के लिए, मतलब झारखंड जाने के लिए वह चल चुका है। देखिए, जब यह सूचना मिली तो मौर्या एक्सप्रेस कहां है, कहां पहुंची है, इसकी जानकारी ली गई। फिर Begusarai एसपी ने जमुई एसपी के साथ कोऑर्डिनेशन स्थापित किया, कोऑर्डिनेट किए एक दूसरे को, और यह बात सामने आई कि यह मौर्य एक्सप्रेस जो है झाझा पहुंचने वाली है। तो झाझा पहुंचने पर ही नागा की गिरफ्तारी की योजना बना ली गई। जमुई एसपी ने इसमें अच्छा काम किया। तो देखिए, नागा जो गिरफ्तार हुआ, जिसके इरादे को लेकर या जिसके बारे में कई तरीके की बातें कही जा रही है, जो मोबाइल की जब्ती हुई, उसने देखिए नेटवर्क तो बंद कर दिया था, लेकिन इंटरनेट पर वो व्हाट्सएप के माध्यम से, चालाक है, पहले भी जेल जा चुका है, वो लगातार संपर्क में था। बात यह सामने आई कि ये एक उसकी गर्लफ्रेंड है, इसके बारे में भी पुलिस को जानकारी मिल गई थी, वह भी शायद बेगुसराय की ही है। देखिए, नागा की उम्र बहुत नहीं है, लेकिन आजकल तो कम उम्र में भी गर्लफ्रेंड बन जाती है। तो वो जो गर्लफ्रेंड है, नागा को समझाने की कोशिश कर रही थी, जो चैट लिखे हैं कि तुम इस तरीके का काम क्यों करते हो, बार बार क्यों करते हो, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं था। ठीक इसी प्रकार से उसके एक दूसरे दोस्त ने भी उसके साथ चैट किया था, जिसके जवाब में नागा ने कहा था कि मुझे पता है कि डॉन को, उसने अपने को डॉन मान लिया था। देखिए, नागा नाम के लोग कई बड़े बड़े डॉन हुए हैं, मोकामा का नागा, फिर बड़ा नागा राम नरेश सिंह उर्फ बड़ा नागा, जो कभी अशोक सम्राट के साथ, बाद में अनंत सिंह के साथ, जिनके पास ए के सैंतालीस होता था। तो नागा ने कहा, ये ये जो गिरफ्तार किया गया है कि मुझे पता है कि मुझे पकड़ने के लिए मुल्क की पुलिस परेशान है, लेकिन मैं डॉन हूं और डॉन को पकड़ना मुश्किल होता है, नामुमकिन होता है। तो मेरे कहने का आशय यह है कि इस घटना में अब जो कुछ कड़ियां बची हैं, और बेगुसराय पुलिस को एक नजीर पेश करना, बेगुसराय पुलिस ने बेहतर कार्य किया कि उसने अड़तालीस घंटे के भीतर केस को क्रैक कर दिया, लेकिन पूरी साजिश को बेपर्द किए जाने की जरूरत है ताकि आगे, देखिए इस मसले को लेकर मैं इसलिए गंभीर रहा क्योंकि यह दूसरे किस्म का अपराध था, इसमें किसी व्यक्ति विशेष को निशाना नहीं बनाया जा रहा था। और यदि इस तरीके की वारदात को छूट मिलेगी, यदि इस तरीके की वारदात में शामिल अपराधी नहीं पकड़े जाएंगे, तो दूसरे अपराधी भी राह चलते गोलियां बरसाएंगे और इसमें कोई भी आम आदमी मारा जा सकता है, घायल हो सकता है, जैसा कि बेगुसराय में हुआ। इसलिए ऐसे मसलों पर, ऐसी घटनाओं पर संवेदनशील बने रहने की जरूरत होती है। अपराधी की जाति देखने की जरूरत नहीं होती है, अपराधी के खिलाफ एक्शन हो इसके लिए आवाज उठाने की जरूरत होती है। तो हम आपके साथ बने रहेंगे, आप देखते रहिए live cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, ट्विटर पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।